तीन मंत्रों का इस्समर्ण शिव अहां पुराण में कहा गया पहला ओम नमः शिवार दूसरा मारकंडू जी के पुत्र मारकंडे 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 जी की उम्र थी मात्र बारा वर्ष जीवित रहने पर पिता जी ने कह दिया था कि तू शंकर का भजन कर तू शिव का इस्समर्ण कर अगर तूने शंकर का भजन करा तो यह पक्का है कि अकाल म्रत्यू वो मरे जो काम करे चंडाल का काल उसता क्या भीगाडे जो भक्त हो महा काल का काल का हरन करने वाला एक ही हो सकता है वो महाकाल हो सकता है उसके सिवा कोई नहीं, मारकंडे जी से का तेरी उम्र बारा वर्ष की है, केवल बारा वर्ष, पूछा, पिता जी से चरण पकड़ कर मारकंडे जी पूछते हैं, मैं बारा वर्ष बात मर जाऊंगा, प्रांट छुट जाएंगे, हाँ, कथा सुनि थो निकिए के मख्थे कि यमराज आता है, पाढ़े पर वेटकर, बड़े बड़ी मुचे हैं, काला सुरूप है, मुकट सोने का पैंता है, हीडे का उसमें एक रतन लगा होता है, गले मे विश्वणन, उसमें हीडे जडे होते हैं, काला बिग्रह होता है, यमराज का और वो अपने दूतों के साथ आतर पास डाल कर बान कर ले जाता है को उस मरकंडे को वह चरित्र जाज अंतिम दिन 12 वर्ष की वो घड़ी वो पल वो थ्चिन आ गया जब मारकंडे जी के प्रांद छूटना है समय आ गया मारकंडे जी के पिता जी से कहा जाओ और जाकर आप शंकर की भक्ति में घम जाओ पिता जी और माता जी भी लग गये मारकंडे जी भी लग गये मारकंडे जी को लेने के लिए यमदूत आ गया धर गया थोड़ी दिरवाद यमदूत देखे कि शंकर करमोधन कर रहा है वापीश चले गया यमराज आ गया वही पाड़े परवेट तर वही बहसे परवेट तर वही काला सुरूप डर लग गया 12 साल के बच्चे को उसने शंक हो मुझे डर लग रहा है शंकर मुझे भय लग रहा है और तब सेज तेज महमर तुन्ज मंतर वेधिक मंतर को पुकार array नएट करा जween तेटिसक्षह के मंतर की कौकारा शंकर सामने खड़ा हो गया यमराज पीछे के अड़ गया कि यारब मेरा acet मुलता क्या है पहला मंत्र ओम नमस्षिवाय दोसरा मंत्र जम के बोलो महा मृत्तुन जय मंत्र और तीसरा मंत्र वही शिरी शिवाय नमस्तु भ्यम ज्यान दीजेगा मंत्र के तीन क्रम है मंत्र के तीन क्रम है तीनों का क्रम देख लीजिए महा मर्त्युन जय मंत्र वेदिक मंत्र इसको जब ब्रहामन जबता है कुसा का आसन विछाकर मोन रहकर घटकी जिव्या से जबता है अगर याद नहीं रहता तो वी धीमा धीमा बोलता है तेज नहीं महा मर्त्युन जय का जाब अनुष्ठान सामने कलश स्थापन करकर प्रेम से ग्यारा सो ग्यारा हजार सवा लाग अनुष्ठान किया जाए ओम नमस्षिवाय का जाब चलते फिरते किया जा सकता श्री शिवाय नमस्तुभ्यम शाप्दिक मंत्र है इस मंत्र का प्रयोग के लिए ना आसन की जरुवत है ना तब साधना की जरुवत है जब जब परहो संकर साथ्षी हां कोई रोग आ गया कोई बिमारी आ गया कोई कश्ट आ गया बहुत भारी आ गया तो महामर्ट्यूंजे का इस मरण शंकर की साथ्षी मों होना चाहिए वो तेतिस अक्षर का महामर्ट्यूंजे मंत्र वैडिक मंत्र शिव किस्त पर दुनिया के लोग आज वो चिल्ला चिल्ला के उस मंत्र का समर्ण करते हैं वो स्रेष्ट नहीं है नहां रहे हो सोचा दिक कर्म में जा रहे हो और वो डबा लगा दिया मंत्र चल रहा है आप मन से रूली बोलना आवाज नहीं है